टॉप बैस्ट गेमिंग स्मार्ट्फों अडर 25000 वह एंगर आपको स्मार्ठटफों की मतलग बात करते हैं सैंसंग के स्म liD 확 25,000 से अगर आपका वेड़ कम है तो इस प्राइज रेंज में मैंने यार दो स्मार्टफून रखे हैं सैमसंग की और से मैं बात करहाँ सैमसंग गलाक्सी एम फिफटी वान की एंड मैं बात करहाँ सैमसंग गलाक्सी एफ सिकसी तू की ये दोनों स्मार्टफून बहुत ही ज्यादा सही है लेकिन अगर डिजाइन लुक या कलर्स वाइस देखा जाए तो सैमसंग गलाक्सी एम फिफटी वान का डिजाइन कलर लुक को वगारा जाता सही है एस कंपैरजन किया जाए सैमसंग गलाक्सी एफ से ठीक है इन में प्रोचेस्टर दोनों में आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है बैटरी लाफ आपको सैवन थाउजन एमेज की दोनों में मिल जाएगी मतलब आपके दो दिन तो नॉर्म निकल जाएंगे सॉरी जितनी भी आपने हाड़कोर गेमिंग करने हैं मुल्टी टास्किंग करने हैं कुछ भी करना जाता है आप नॉर्मली इजली कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दोनों की अपर देखने को मिल जाते हैं एंड ये 25,000 से नीचे दोनों स्मार्टफून देखने को मिल जाते है तो आप देख लेना अगर आपको samsung galaxy f-62 सही लगता है भी आप उसके और जा सकते हो अगर आपको samsung galaxy m51 सही लगता है आप इस स्मार्टफून के और भी जा सकते हो लेकिन अगर मीरा बजट 25,000 से नीचे होता और मुझे नॉन चाने इस स्मार्टफून चाहिए होता तो बह तो भे अख़्ादा अप्पर आपको देखने को मिलजाता है तो थी अगर आप लेना ON स्मार्ट फण तो भी अगर आपका प्चीस हजार से कम है आपको मिकार से स्मार्ट पून चाहिए कि मैंने डो रखे यह जो भी आप लेना चाहते हो आप ले सकते प्रशेड के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं, जो MI10i है, वो आपको 5G देखने को मिलता है, लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है, वो आपको 5G नहीं देखने को मिलता है, इस चीज को आप ध्यान में रखना, प्रसाइसर दोनों में तगड़ा मिल जाता है, स्नाप डागन की और से आ दोनों में देखने को मिल जाते हैं, लेकिन Redmi Note 10 Pro Max जो है, वो डिस्ट प्रूफ है, उसमें आपको IP53 रेटिंग देखने को मिल जाते हैं, जो की साथ में एक प्लसमाट आ जाता है, प्लस Redmi Note 10 Pro Max जो है, वो Super AMOLED डिस्पले के साथ आता है, जो MI10i है, वो IPS LCD के साथ देखने को म देखने को मिल जाते है, वो आपको 5G तो नहीं देखने को मिल जाते है, तो उसकी कुछ अपनी खास है और MI10i की कुछ अपनी खास है, मतलब 5G स्मार्टफून चाहिए, तो MI10i आपके लिए पर बेस्ट दी लो सकता है, अगर आपको 5G से फरक बगारा नहीं पड़ता, जो भी आपको डिजाइन लुक वाज़ अच्छा लगता है, आप उसके और जा सकते हो, आगे बात करते हैं, नमबो थ्री की, नमबो थ्री की बात करूए है, नमबो थ्री पर रखे है, मैंने रियल्मी की और से स्मार्टफून, तो इस प्राइज रेंज में मैंने फिर से ये यार दो स्मार्टफून जोकि रियल्मी से आते हैं, अंडर टूवनीफा थाउजंऑन आपको नौमी देखने को मिल जैंगे, मैं बात करळा हो रियल्मी औक स्यूपर जूम की, ये दोनों समार्टफून आपको बहुत ही जादा अपर देखनी को मिल जाते हैं, लेकिन realme x7 जो है वो आपको 5G देखने को मिलता है लेकिन realme x3 जो है वो आपको 5G नहीं देखने को मिलता है realme x7 में आपको emulet display मिल जाती है जो कि आपको realme x3 में IPS LCD देखने को मिल जो कि 120 रिफ्रेश्चर के साथ देखने को मिलती है कार हैं से दोनो स्मार्टफों में देखने को मिल जाता है नंगे छृपियो प्रोण स्मार्टफून में thief pixel की स्मार्टफून चाहिए तो आप देख लेना अगर आपको फ्लैक्शिप प्रसेसर चाहिए आपके लिए बैस दिले हो सकते है वियल्मी X3 Super Zoom प्लस उसका कैमरा भी बहुत आदा सही है अगर आपको एक न्या फून चाहिए स्मार्टफून चाहिए तो आपके लिए बैस दिले हो सकता है वियल्मी X7 आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो जा फिर अगर आप रियल्मी X3 Super Zoom के और जाना चाते हो आप उसके और भी जा सकते हो तो दोनों के स्मार्टफून के और जा सकते हो प्लस इसके लिए तो अची पोटोस लेनी है टो आप सबके लिए प्रफेक्ट डील हो सकता है विवwo V20 तो आप है इस स्मार्टफून के और जा सकते हो Slim and stylish design तो मिल जाता है, प्लस इसके color वगरा बहुत ही ज़्यादा प्यारे देखने को मिलता है, Rainbow Shared में एक आपको color देखने को मिलगा, अगर आप लेना जाते हैं, तो भई वो ले लेना, माने स्पार्ट की बात करूँ आपको 5G smartphone तो नहीं देखने को मिलता है, लेकिन camera quality बहुत ही ज़्यादा सही है, प्लस इसके camera application में आपको ऐसे कई features मिल जाते हैं, जो कि आपकी photos को, आपकी selfies को, आपकी video recording को बहुत आगे तक लेकर जा सकते हैं, तो आप देख लेना, अगर आपको camera के recording smartphone जाएए, वीवो B20 आपके लिए perfect deal हो सकता है, आगे बात करते हैं, number one की, number one की बात करो, number one पर यार मैंने फिर से रखे हैं, दो smartphone, अगर आपको different design चाहिए, color पर गयारा भी आपको matter करते हैं, उसके साथ साथ आपको flagship processor चाहिए, hardware gaming करने हैं, high setting पर gaming करने हैं, design लोग को बगारा भी अपर चाहिए, आपके लिए ये दोनों smartphone भी बहुत ही ज़्यादा सही होने वाले हैं, मैं बात करों IQ 003 की end मैं बात करों LG G8X की, ये दोनों smartphone आपको बहुत ही ज़्यादा सही लगने वाले हैं, मतलब आपको पसंद आएंगे, यार अगर आपका बज़र 25,000 है, तो सबसे पहले बात करते हैं, IQ 003 की, अगर इस smartphone की बात करों सबसे पहले आपको 5G smartphone बेल जाता, Super AMOLED HDR 10 Plus देखने को मिलेगे, डिस्प्लेय जो की Gorilla Glass 6 की production के साथ देखने को मिलता है, यह flagship processor मिल जागा, जो की 7 nanometer technology के साथ बेस्टा, तीन कलर में यह smartphone आता है, लेकिन और इंज कलर में यह बहुत ही ज्यादा suit गरता है, तो आप देख लेना अगर आपने smartphone के और जाना आप जा सकते हो, आगे बात करते हो, आगे बात करते हैं, आपको 25,000 के बजने में देखने को मिल जाता है, फून जो वो 360 डिग्री पूरा उपर हो जाता है, अगर आप अगर आप सेल्फी लेने के ज़्यादा शुकिन हो, आपके लिए तो पोफेक्ट डील होने वाली है, स्नाप्राइगन, 855 प्लस आपको पूर साथ देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही तगड़ा हार्गोर गेमिंग करने है, इसली नॉर्मली कर सकते हो, 6GB RAM के साथ देखने को मिल जागा, इसकी डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत ज़्यादा आपको मिल जाती, वीडियो र्कॉर्डिंग के लिए चाहिए, प्लस भई, अगर आपको वाटरप्रूफ स्मार्टफून चाहिए, LG G8X आपके लिए पोफट डील हो सकता है, बाइंक लिंक में डिस्रिप्शन बाक्स में दिया हूँ, अगर आपने चाहओं करना है, आप चाहओं कर सकते हो, अगर आपने परचेस करना है, आप परचेस भी कर सकते हो, पच्चेस अजार के बजट वेंच में, तो यार, अभी मैंने आपको इतने स्मार्टफून बता दिया, सैमसंग के स्मार्टफून भी बता दिया, संच मों को पांटे एक सिरने के आपका कि आपके को नाल की में हमें साथ को थी पर आपके हैं। मैं कशना खरद करनी और को सब्सक्राइब होटकी और में वीदियो को लिख आपम कि मैं ये बिल्ग साथ, थैंक यू